हेलो फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं काफ़ी अच्छा, काफ़ी बेहतर प्लान है। ये जो प्लान आप देख रहे हैं चौधरी रिपू पिंडारुच, ये उनके लिए प्लान है, उनके क्लाइंट का प्लान है। तो टोटल चीज़ें हम आपको बताएंगे कि प्लान कैसे है, क्या है, लंबाई गुने चौड़ाई क्या है, फेसिंग क्या है, टोटल चीज़ें इस प्लान की आपको समझ में आएगी। तो ये वीडियो होता है सबसे ज़्यादा घर में जो लेडीज़ होती हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनको प्लान यानी two D format, two D format का सेंस ये होता है कि जिस पे कॉन्ट्रैक्टर काम करते हैं, ये फॉर्मेट समझ में आता नहीं है, ठीक है, एक आइडिया लगता है ये चीज़ ऐसे, ये चीज़ ऐसे। तो हम यहाँ पर कंस्ट्रक्शन के साथ आपको दिखाएंगे, तो ज़रूर वीडियो को शेयर करें क्योंकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को काम आने वाली है। चलिए प्लान की तरफ बढ़ते हैं। प्लान की तरफ बढ़ते हैं तो इसमें आपको एक चीज़ देखना पड़ेगा, जो आप यहाँ देख रहे हैं ये प्लान है, ये आपको नॉर्थ फेसिंग प्लान है। जब हम यहाँ आते हैं तो इसकी फेसिंग हम आपको बता देते हैं। देखिए ये नॉर्थ फेसिंग प्लान है, घर इसी तरफ रुख है, यहाँ पर यहाँ पर मंदिर है, यहाँ पर साइड में ये मंदिर एरिया है। और उसके बाद जो प्लान का चार भाइयों के पार्टीशन के हिसाब से सेकंड प्लॉट है ये, तो जहाँ वहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर काम करेंगे उनको ये चीज़ ध्यान रखना है कि सेकंड प्लॉट है। और कॉलम कितनी दूरी पे क्या रखा गया है, टोटल चीज़ें हम आपके साथ थ्री डी एनिमेशन में भी समझाएंगे। तो ये वीडियो देखिए, पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि हर एक चीज़ है, क्योंकि वीडियो स्किप किया तो बहुत सारी चीज़ें आपसे निकल जाएगी। पहले आते हैं कॉलम क्लियर कर देते। देखिए कॉलम है यहाँ, आप जो कॉलम देख रहे हैं कॉलम टोटल कंक्रीट के द्वारा दिखाया गया है। ब्रिक वर्क है, कहाँ आप दीवार में खिड़की छोड़ सकते हैं, कहाँ नहीं छोड़ सकते हैं, टोटल चीज़ें। चलिए बाथरूम क्या है, किस कंडीशन की वजह से चीज़ें क्या रखी गई है, और इसमें जो रिक्वायरमेंट थी कि हमको ओपन किचन रखना, ये ओपन किचन है, सीढ़ी को पूरा का पूरा चढ़ा के दिखाया गया है। चलिए तो आपको हम बता देते हैं कि यहाँ पर जो है नीचे में फुटिंग बेस जो भी होगा वो आप बनवा लीजिएगा, और यहाँ पर जो पहली बीम जो आएगी वो आपको 6 इंच रखना है, और उसके बाद जो अगली बीम होगी वो 10 इंच होगी, यानी ये अंदर बाहर जो चलती है। लेकिन इसमें एक चीज़ ध्यान रखना है कि अगर कुर्सी का हाइट ज़्यादा नहीं है तो आप इसको 10 रख सकते हैं या डीपीसी यूज़ कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों की वजह से ये ध्यान रखना है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं तो कॉलम हम आपको दिखा दे रहे हैं, ये कॉलम है, जहाँ जहाँ कंक्रीट आप देख रहे हैं टोटल चीज़ कॉलम है, यानी एज पर ड्राइंग भी आते हैं तो ये देख लीजिए, आपकी आपका नक्शा यही है टू डी फॉर्मेट है। ये कॉलम है, कॉलम की संख्या है, टोटल चीज़ें हैं। यहाँ पर एक कॉलम आइडेंटिफाई होगा, यानी एक कॉलम यहाँ पर भी है जो आप सीधा सीधी मान सकते हैं, एक कॉलम ये भी है यहाँ पर, जो वहाँ पे थ्री डी में भी और टू डी में भी मेंशन किया गया है। ये एक कॉलम आपका ये है सर, ये ले लीजिए, एक कॉलम यहाँ, यानी कॉलम इसी तरह उठता हुआ हम दिखा दे रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर आपको कॉलम को रोक के रखा था। एक कॉलम, एक कॉलम यहाँ। तो नंबर ऑफ कॉलम आप देख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। नंबर ऑफ कॉलम बारह है। तो दस बाई दस का कॉलम इसलिए हर पार्टीशन पे इस्तेमाल किया गया है, नहीं तो कुछ कॉलम स्किप भी हो सकता था। चलिए आगे बढ़े, जी प्लस वन आप इस पर आराम से बना सकते हैं। <clears throat> उसके जैसे हम लोग आते हैं तो ये आप देख लीजिए, इसका ये टू डी फॉर्मेट है, यानी हमने जो आपको दिखाया ये चीज़ें, ये to G to D format के साथ है। यहाँ पर जो कॉलम है, कॉन्ट्रैक्टर साहब आप, आपको ये देखना है <clears throat> कि ये और यहाँ से यहाँ तक की दूरी कॉलम अंदर इन फेस आउट फेस क्या है ये आप समझ पा रहे हैं, जो हम आपको ये थ्री के द्वारा भी दिखा रहे हैं और इसका ब्रिक वर्क के द्वारा भी दिखा रहे हैं, ठीक है, टोटल चीज़ें। चलिए बता देते हैं, वीडियो में भी आपकी ड्राइंग क्लियर हो जाएगी। टू तो क्लियर है ही, टू पहले क्लियर कर दे रहे हैं। देखिए अंदर से अंदर ये दस फीट छः इंच है, यहाँ दस फीट है, फिर पाँच इंच की वाल है। लेकिन कॉलम प्लेसिंग के टाइम में ध्यान रखना है कि ये जो वाल है, ये वाल है पाँच इंच प्लस कीजिए तभी कॉलम का फेस अंदर या बाहर आपको पकड़ में आएगा, ठीक है। बाथरूम है, ये सीढ़ी एरिया, यहाँ पर मिनी हॉल है, छोटा सा सीट आउट, बड़ा हॉल नहीं मान सकते हैं लेकिन आप बैठने उठने के लिए सही है। ओपन किचन है, बेडरूम है। थ्री डी फॉर्मेट में समझते हैं हर पिलर की दूरी के साथ, यानी कि लंबाई गुने चौड़ाई क्या है प्लान की, वो हम आपको दर्शा देते हैं कि प्लान जो सामने से आएगा वो आपका तेईस फीट है और ये जो दूरी है प्लान की वो अठारह फीट है। तेईस गुने अठारह में बना हुआ 1bhk प्लान है, टू बी एच के का चांस है ही नहीं, हमने ट्राई भी किया था, आया नहीं, ठीक है। उसके बाद कॉलम आपको हम बता दे रहे हैं आउटर फेस पार्टीशन फेस, यानी कि लमसम कॉलम आउटर ही फेस है, पार्टीशन फेस में दो कॉलम का इस्तेमाल है, ठीक है। आउटर फेस यानी पहला जो आपका लेआउट का मार्किंग है वो आपका यहाँ से यहाँ तक तेईस फीट पे ये फेस, ये फेस का कॉलम है। उसके यहाँ से अगर देखिएगा इस कॉलम की दूरी, ये फेस भी देखिएगा तो ये पाँच आठ है और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका तीन दस है, ठीक। यहाँ से अगर अगला कॉलम आप प्लेस कीजिएगा तो ये पाँच सात पे है और यहाँ से इस फेस से फिर अगला कॉलम का जो फेस है वो आपको ग्यारह नौ है, क्लियर है। और यहाँ पे जो कॉलम है ये टू डी प्लान में भी टोटल चीज़ें हैं, लेकिन आपको इसलिए मौखिक बता रहे हैं कि समझने में दिक्कत नहीं है। उसका जो सर दूसरा प्लान है, यहाँ से ये कॉलम यानी यहाँ से आप लेते हैं ये 18 फीट की दूरी की तरफ, तो यहाँ से आया जाएगा आपका 6 फीट 9 इंच पर। उसके बाद जो अगला आप फीते के लिए मार्किंग लीजिएगा वो 11 फीट 3 इंच पर, क्लियर है। फिर यहाँ से जो एक अगला लीजिएगा तो इसका मार्किंग यहाँ से यहाँ तक 11 फीट 9 इंच है। और एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पर बाथरूम है तो इस वाल को आपको नहीं पकड़ना, तो जगह अपनी छोड़ना, तो पूरी जगह नहीं छोड़ के आपको एक फीट अंदर आ जाना है। एक फीट अंदर आने के बाद आपको बीम एक फीट अंदर के बाद कुर्सी पे मारना, जो आपका ब्रिक वर्क होगा, और एक फीट छोड़ने की वजह से आप बाथरूम में वेंटिलेशन का इस्तेमाल कर पाइएगा, ठीक है। उसके बाद ये भी कॉलम की दूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका छः फीट पाँच है और यहाँ है। कॉलम स्किप कर सकते थे, मान लीजिए कॉलम यहाँ, तो ये तो आपको रखना है, ये स्किप करते तो, लेकिन यहाँ स्टेयर है तो स्टेयर पे लोड सबसे ज़्यादा होता है तो यहाँ पर कॉलम रखना ज़रूरी था, यानी दो कॉलम स्किप आप कर सकते थे, लेकिन चीज़ें कि दो कॉलम के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं तो उन पर ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। <clears throat> अगली चीज़ में आते हैं, कॉलम क्लियर है आपका। यहाँ पर जो है सात फीट पर लिंटर का इस्तेमाल किया गया है, ये देख लीजिए सात फीट पर लिंटर का इस्तेमाल है और लिंटर का जो साइज है वो आपको मालूम भी है, छः इंच रखेंगे, ठीक है। क्योंकि सामने में इनका जो ज़मीन छोड़ी गई है नौ फीट दस फीट के आसपास ज़मीन है।
आँगन के इस्तेमाल के लिए। तो इस ज़मीन का जो, ज़मीन के अलावा आपके पास डेढ़ फीट तक आप यारा छज्जा निकाल लीजिए, दो फीट निकालिए, ग्रुपिंग काट दीजिएगा, अच्छा दिखेगा। ये आपका दो फीट के आसपास। दूसरा, खिड़की की जो ओपनिंग होगी वो आपका ब्रिक वर्क होगा तीन फीट, तीन फीट यानी सी लेवल। उसके बाद ही आप विंडो की ओपनिंग कीजिए, इस चीज़ का ध्यान रखिए। जहाँ ईंट की चिनाई दिख रही टोटल ईंट की ही चिनाई, जहाँ कॉलम दिख रहा है वहाँ कॉलम है, यानी ये भी खिड़की। तो ये सेकेंडरी विंडो है तो इसको आप चार फीट रख सकते हैं और एक विंडो यहाँ पर तीन फीट। यहाँ पे आप विंडो खोल सकते हैं, लेकिन कल होके इन फ्यूचर अगर घर बनेगा तो ये पैक हो जाएगा, इसलिए हमने यहाँ भी एक विंडो दिखाई है। कल होके आपको ये फील ना हो कि हमने दिखाया था, तो ये, ये दूसरे भाई के प्रॉपर्टी में पूरे ऑक्यूपाई की हुई जगह है। तो अभी रख सकते हैं, अभी रखने में कोई इशू नहीं। अगर इच्छा हो तो आप छज्जी निकाल सकते हैं, इच्छा हो तो एक डेढ़ फीट की यहाँ भी आप छज्जी निकाल सकते हैं, यहाँ भी निकाल सकते हैं, लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखें ये छज्जी बाद में जब अगला घर बनाएगा तो आपके घर में सटेगा घर, तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। लेकिन ये फेसिंग पूरा सेम रहेगा। ज़्यादा हाई फाई डिज़ाइन रखने से बेनिफिट इसलिए नहीं है कि सामने में फ्रंट नहीं, अंदर गली में घर है। ठीक है, अच्छा प्लान है। अंदर से जब आप देखते हैं, जैसे एंट्री करते हैं, एंट्री करने के बाद आप आते हैं, बहुत सारे लोग कहेंगे वीडियो सर आपने बढ़ा दी, वीडियो बढ़ाई नहीं है सर, वीडियो हमने क्लाइंट के लिए, आपके लिए, सबके लिए बनाई है, क्योंकि चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें साइट पर अगर लॉस होती है तो कॉस्ट के साथ साथ जो आपका टेक्निकल एरर भी बहुत सारी चीज़ें हैं वो टोटल लॉस आ जाता है। ठीक है, तो उसके बाद अंदर वाला जो डिस्टेंस है, ये फेस, ये फेस ड्राइंग में कहाँ दिख रहा है वो बता दे रहे हैं। देखिए ड्राइंग में जो ये फेस दिख रहा है ये पाँच फीट ग्यारह इंच, यानी ये वाला जो फेस है ये हम इसी को बता रहे हैं। ठीक है, ये आपका फेस है ये। उसका तो किचन है, ओपन किचन उन्होंने बोला था, किचन का स्लैब कास्ट किया हुआ है ये, और किचन ओपन किचन है। ठीक है, और किचन की जो दूरी है वो आप टू प्लान में भी देख लीजिए, यहाँ से यहाँ तक पाँच ग्यारह यानी छः फीट मान सकते हैं, और जब ये आपका ओपन है तो थ्रू आउट कहीं से भी मान सकते हैं। ठीक है, आते हैं इस कमरे में और इसमें देखते हैं थ्री डी में, तो ये कमरा ये हो गया, ये कमरा यहाँ से एंट्री है, एक विंडो ये है, ये कमरा है, और ये कमरे का जो साइज है वो हम आपको साढ़े दस बाई दस का ये कमरा है। क्लियर है। उसके बाद यहाँ बाथरूम सीढ़ी के नीचे से जा रहा रास्ता दिखा दे रहे हैं। देखिए यहाँ से सीढ़ी उठी है, सीढ़ी के नीचे से ये रास्ता जा रहा है आपका, ढाई फीट का गेट है ये, ये ढाई फीट के गेट से आप बाथरूम में आ जाइए। तो इस तरह का बाथरूम यूज़ करने में भी किसी तरह की दिक्कत नहीं होती है घर में। ठीक है, तो यहाँ साइड से और यहीं से स्टेयर आपकी जाएगी। ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर है, बाथरूम भी समझ गए। अब आपको सीढ़ी देखिए टू डी प्लान में सीढ़ी यहाँ सीढ़ी पूरी चढ़ा के बनाई गई, ऐसा नहीं है कि हमने एक मार्किंग कर दिया वहाँ पे स्टेयर फंसे, ऐसा कुछ नहीं है। तो आपको हम दिखा दे रहे हैं स्टेयर कैसे सेट की गई है। ठीक है, ये टोटल स्टेयर जो है सर, ये ध्यान रखिए जो सीढ़ी बनी है वो हम आपको बता दे रहे हैं, एकदम कॉलम के इस फेस से उठाया गया। छः इंच राइजर है यानी जो खड़ा हिस्सा है, और ये दस है, छः दस है।
दस नौ का रेशियो मान सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से आप जैसे जाते हैं उसके बाद यहाँ पे इसकी कटिंग है, ये वाली ये कटिंग है। इस कटिंग को लेके आपको नौ नहीं दस ही है, नौ दस नहीं दस ही है, ये आपका दस ही है, दस इंच है, ये वाला हिस्सा दस है। और छः दस छः दस करके सीढ़ी आपकी टोटल जाएगी। तीन फीट पहले इसको आपको मार्किंग कर लेना सर, ये हिस्से को तीन फीट मार्किंग कर लेना, उसके बाद ही सीढ़ी को आपको ले जाना और मार्किंग करके समझ में आया। ये वाले स्टेप को इस तरह से जो कतली डिज़ाइन में कटता है वो काटा गया चढ़ाने के लिए, फिर सीढ़ी चढ़ती हुई सीधे छत पे आ जाएगी, ठीक है। सीढ़ी में किसी तरह की कोई समस्या नहीं। आउटर बाहरी जितनी दीवार है वो दस इंच की, अंदर की पाँच इंच की। प्लान में हर एक चीज़ क्लियर है। चलिए वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, thank you, धन्यवाद।